स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे एसबीआई की एक शानदार स्कीम के बारे में, जिसके अंदर आप दो हज़ार रुपये महीना जमा करके यानी कि टोटल सात लाख बीस हज़ार रुपये निवेश करके अपने लिए एक करोड़ चालीस लाख रुपए का एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों एसबीआई की जिस स्कीम के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर हम उसके छह महीने के रिटर्न की बात करें तो स्कीम ने 7.08% का रिटर्न दिया है। एक साल की बात करें तो स्कीम का रिटर्न 25.19% का है। तीन साल की बात करें तो स्कीम ने 19.35% का रिटर्न दिया है। पाँच साल की बात करें तो स्कीम का रिटर्न 14.50% का है। और दोस्तों ऑल टाइम की बात करें, जब से स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर अब तक लगातार इस स्कीम ने एनुअली 15.92% का रिटर्न दिया है। दोस्तों ये एक Mutual Funds की स्कीम है जिसका नाम है SBI blue chip fund. दोस्तों ब्लू चिप का मतलब कि देश की बेहतरीन क्वालिटी की कंपनीज हैं, यानी कि उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है, क्योंकि Mutual Funds का जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। अब दोस्तों बात आती है कि इसके अंदर आपको निवेश कैसे करना है। तो दोस्तों आज हम विकल्प की बात कर रहे हैं, वो है एसआईपी यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। दोस्तों Mutual Funds के अंदर आप थोड़े से पैसे निवेश करके यानी दो हज़ार रुपये महीना निवेश करके भी एसआईपी के थ्रू Mutual Funds के अंदर एक बड़ा फंड बना सकते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों इस स्कीम की रेटिंग की तो ये थ्री है और इस स्कीम का फंड साइज इकतीस हजार सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का है, यानी कि इतने पैसे लोगों ने इस स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर हम बात करें एनएवी की यानी नेट एसेट वैल्यू की तो यह है सिक्सटी फोर रुपीज़ थर्टी टू पैसे का। दोस्तों एनएवी किसी भी Mutual Funds का एक यूनिट प्राइस होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो एनएवी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती है। अगर हम बात करें एसआईपी की तो इसके अंदर आप पाँच सौ रुपये से एसआईपी शुरू कर सकते हैं मिनिमम। दोस्तों एसआईपी आप अपनी मर्जी के हिसाब से डेली, वीकली, मंथली, क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली भी कर सकते हैं। और एसआईपी के अंदर एक और ऑप्शन होता है टॉप अप का, जैसे कि अभी आपने यहाँ पर पाँच सौ रुपये यानी कि दो हज़ार रुपये जैसा हमने आपको बताया, इसके हिसाब से आपने एसआईपी शुरू की और आप आने वाले टाइम में सोचते हैं कि आपको ये एसआईपी के पैसे बढ़ाने हैं, तो दोस्तों टॉप अप ऑप्शन के तहत आप इसे बढ़ा सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कि आपका पैसा किन स्टॉकों के अंदर निवेश किया गया है, तो यहाँ पर H D F C bank, I C I C I bank, Infosys, H C L technology, Larsen and Toubro, Reliance industry, housing development finance corporation, Divi's lab, I T C, जो दोस्तों बेहतरीन क्वालिटी की ब्लू चिप कंपनी है देश की, उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो की तो ये भी यहाँ पर कम है 0.94% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो किसी भी Mutual Funds का एक खर्चा होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की तो इस फंड को सोहिनी अडानी 2013 से मैनेज कर रही हैं। अगर बात की जाए दोस्तों SBI mutual fund house की तो इंडिया में नंबर वन रैंक है। कंपनी के पास जो दोस्तों एयूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब छह लाख सैंतीस हजार नौ सौ सात करोड़ रुपए का है, यानी कि इतने पैसे लोगों ने अलग अलग स्कीमों के अंदर SBI mutual fund house के साथ निवेश। अब दोस्तों ये तो बात हुई स्कीम की। इस स्कीम का जो अभी तक का रिटर्न है वो है यहाँ पर 15.92% का, और आने वाले टाइम में भी ये स्कीम अगर आपको 15.92% का रिटर्न देती है, यानी हम मानते हैं कि 15% का भी रिटर्न देती है, तो यहाँ पर अगर आप दो हज़ार रुपये एस I P शुरू करते हैं और टोटल सात लाख बीस हज़ार रुपये निवेश करते हैं तो कैसे यहाँ पर एक करोड़ चालीस लाख रुपए का बड़ा फंड बना सकते हैं। चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों ये है हमारे पास एक Mutual Funds का एस I P calculator. इस स्कीम के अंदर अगर आप दो हज़ार रुपये महीना निवेश करते हैं और ये स्कीम एस बी आई की अगर आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है फिफ्टीन परसेंट का। इस एस I P को अगर आप सिर्फ एक साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर एक साल के अंदर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो दो हज़ार बयालीस रुपये का होगा। एस I P के थ्रू यानी कि दो हज़ार रुपये महीना के हिसाब से इसके अंदर आप चौबीस हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर एक साल के बाद छब्बीस हज़ार बयालीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस दो हज़ार रुपये की एस I P को अगर आप यहाँ पर चार साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा दोस्तों छत्तीस हज़ार सतासी रुपये का। एस I P के थ्रू इसके अंदर आप छियानवे हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल एक लाख बत्तीस हज़ार सतासी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस एस I P को अगर आप यहाँ पर आठ साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो आठ साल में आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा एक लाख उनासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपये का। एस I P के थ्रू इसके अंदर आप एक लाख बानवे हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल तीन लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस एस I P को अगर आप यहाँ पर बारह साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो पाँच लाख उन्नीस हज़ार एक सौ उनहत्तर रुपये का होगा। एस I P के थ्रू इसके अंदर आप दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल आठ लाख सात हज़ार एक सौ उनहत्तर रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को यानी इस एस I P को अगर आप यहाँ पर सोलह साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो सोलह साल के अंदर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा बारह लाख तेरह हज़ार तीन सौ छियासी रुपये का। एस I P के थ्रू इसके अंदर आप तीन लाख चौरासी हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल पंद्रह लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ छियासी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस एस I P को अगर आप यहाँ पर बीस साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो पच्चीस लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ दस रुपये का होगा। चार लाख अस्सी हज़ार रुपये एस I P के थ्रू इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल तीस लाख इकतीस हज़ार नौ सौ दस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस एस I P को अगर आप यहाँ पर चौबीस साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा पचास लाख साठ हज़ार अस्सी रुपये का होगा। एस I P के थ्रू इसके अंदर आप पाँच लाख छिहत्तर हज़ार रुपये निवेश करेंगे और आपको यहाँ पर टोटल छप्पन लाख छत्तीस हज़ार अस्सी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस एस I P को अगर आप यहाँ पर तीस साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर दो हज़ार रुपये महीना के हिसाब से तीस साल के अंदर आप इसके अंदर कुल जो निवेश करेंगे वो होगा सात लाख बीस हज़ार रुपये। इस पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा एक करोड़ बत्तीस लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये का, यानी कि टोटल तीस साल के बाद आपको यहाँ पर 1,40,19,641 रुपये मिलेंगे। यानी कि टोटल दो हज़ार रुपये महीना की एसआईपी के हिसाब से आपके इसके अंदर सिर्फ सात लाख बीस हज़ार रुपये निवेश करेंगे और ये पैसे बढ़कर आपके यहाँ पर एक करोड़ चालीस लाख रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों ये स्कीम उन लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी जो थोड़े पैसे निवेश करके भविष्य में एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। वो लोग इस स्कीम के अंदर निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं आराम से। तो दोस्तों I hope आपको जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है या आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।